नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको लेकर चले हैं एक अनोखी यात्रा पर भारत के राश्च्य पक्षी मोर के साथ. इस सफ्र में हम देखेगे उसके अनोखे रान, उसकी कुछ मिटी कहानिया और जानिये क्यूं ये है भारत का आभूशन. मोर भारत का राश्च्य पक्षी है, जो की इस देश की शान है. उसके रंगीन पंक इस देश के विव्या को प्रतिनिधित करते हैं. ये नहीं सिर्फ एक पक्षी है, बलकि भारती संस्कृती का एक महात्वा पूर्णा हिस्सा भी. रंग बिरंगी डोर मोर के पंक की छाया में भारत का आभूशन है ये एक साया में. मोर हमारे इतिहास में भी गुनगुनते हैं. प्राचीन कल से इसके सुन्दर पंक हमारे कलपना को छू गए है. उसकी विरासत हमारे संस्कृती में भी जलगता है. विरासत का गहरा असर मोर के परिंदार पर हर एक रंग में है छुपा एक प्यारा इजहार. मोर की जिन्दगी में भी कुछ खास बाते हैं. उसका नृथ्या उसकी दुनिया में एक अनोखी कहानी बाया करता है. मोर एक सामाजिक पक्षी है, जिसे अपने समाज में जगा बनाने में बड़ी खुश्यों का अनुभाव होता है. दिथ्या है मोर का कहानी सुनाता है, दिल से जुदा हर एक उसकी राहों में भटकती है. मोर का रिष्टा प्राकृती से भी गहरा है. उसके पंक एक सुंदर सौंदर्य का प्रतीक है. इसके जलवे में हम देखते हैं भारत की प्राकृती का अनूथा राण. प्राकृती का सौंदर्य, मोर की अनूठी कहानी जल्वे है उसके हर कोना रौशन है जवानी मोर का प्राकृती से जुदा होकर उसकी खोज में निकल पदे है वैज्ञाने उनका कहना है कि मोर की खोज से हमें और भी नए राज खुलते जा रहे हैं उसके पंक, उनके राण, ये सब हमारे विज्ञान में एक नया अध्याय खोले जा रहे हैं इस कुछ मिन्यूटों के सफ्र में हमने देखा, समझा और मासूस किया है मोर का महात्वा भारत का राश्च्य पक्षी मोर एक नहीं बलकी अनेक रूपों में हमारे सामने है इस सुन्दर पक्षी की एक ज़लक हमारे देश की शान को और भी बढ़ा देती है ऐसे ही अपने धरोहर का हमेशा सम्मान करते हैं और इस प्रकार मोर को अपने दिल से जोडते हैं अगर हमारा विदियो अच्छा लगा तू लाइप और सब्सक्राइब करें हमारे चानल को धीने बाद